प्यारे विद्यार्थियो जी आयानू नाइन्थ क्लास दी, NCRT दी, Maths दी बुक दी, Exercise 4.2 इस वीडियो विच शुरू करन जा रहे हैं जड़ा चेप्टर है गया, Linear Equations in 2 Variables रेखी समझी करन दो चलां वाले और पहला स्वाल देखिए, which of the following options is true and why केंदे हेट देते हैं जड़ियों चोना देती हैं तो विकल्प देते ने होना चो केड़ा चोन केड़ी विकल्प दुरूस्त है सही है and why क्यों ते जो स्वाल है वो है कि y is equal to 3 x plus 5 has number 1 unique solution, number 2 only 2 solutions, number 3 infinity many solutions अर्थाथ जड़ा है सम्मिकरन देता हो है y is equal to 3 x जमा 5 एदा एक को एक विलखन solution है, विलखन हल है, दूजी चोन है गिये एदे केड़ केड़ दो हल हन ते तीजी चोन है गिये एदे अनंत बहुत सारे बिना किसी गिनती दे एदे हल हन तेरा जवाब है गया, third is true जड़ा तीसरा चोन है, तीसरा विकल पे वो सही है, वो सच है that is y is equal to 3 x plus 5 has infinitely many solutions सर्थाथ जड़ा सम्मिकरन y बरबर 3 x जमा 5 है एदे अनंत एदे बेंत जड़े हैं वो हल हन एदे कोई गिनती नहीं किती जा सकती क्यों? because it's a linear equation in two variables क्योंकि एदे रेखी सम्मिकरन जड़ा है, एदे दो चला मीच है गाया ते दो चला वाले रेखी सम्मिकरन जड़ा है, वो गिनती दो बार हुन दे हुन ठीके? and for any value of x और y पसी x दी कोई मुल पादी है या y दा मुल पादी है, there is a corresponding value of y और x जी x पावाँ गे ते ओधे संगत, ओधे बराबर दा सान नो y दा मुल पता लग जाएगा ते जैसी y दा कोई मुल पाई है ते ओधे बराबर दा वखरा साध कुल x दा मुल आ जाएगा इस करके जड़े करमित जोड़े बनने, x y, ordered pair जड़े बनने, x y, x y, x y, य और अनंत रूपीच बनने यदे कोई गिंती नी यह दो सब्सक्राश दा मुल पादे जड़े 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 जयरे इनपाईनाली, सुलिशन्स एकल चेते रखनी है एकल तो नोट्स विच भी समझाई से कि जले शुरुवात विच इस चैप्टर दे नोट्स पायने कि जड़े रेखी समीकरन दो चलाम वाले उन्देने linear equations in two variables have infinitely many solutions. ठीक है जी? अब अगला स्वाल दिखिये. Question number two. Write four solutions for each of the following equations. एक जड़े पहले स्वाल दे कि बिस्थरीत रूप है गाई. एक दो चलाम वाले समीकरन ने तेरे विच के इने दे कुछ चार हल पता करो. इदरो पता लगे विच चार उन्दे जादे ही उन्देने एक तो भी जारा हुन्देने. So, एक चार जड़े ने, एक हल भी कोई हल अगे ने. एक जुरूरी ने कि पिच्छे जो कताब चांसर देतेने वा देना रल दे होन्दे उन्दे तो उसी कोई भी चुन सकते हो क्योंकि एक हल अनंत ने. Because these solutions are infinite, so you can choose any value for x और y and find the corresponding value of the other variable. ठीक है? अब उन्देनों करके दाज देया, part 1, 2x plus y is equal to 7, तेनों की किता सी, x नों 0 ले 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 ले, 2 into 0, y is equal to y आगे 7, एक जोड़ा बन गया, एक solution बन गया 0, 7. दुजी जेगा मैं की किता, y नो 0 ले ले ले, 2x जमा y is equal to 7, is equal to 0, so x is equal to 7 by 2, so 7 by 2, 0, एक ordered pair बन गया, फिर y नो 1 ले ले ले, 2x plus 1 is equal to 7, so एक ही हो गया, x is equal to, 7 गया 6, ते 2 तीया 6, x तिन आगया, so एक बन गया 3, फिर 2x जमा 3, y नो 3 ले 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 ले, ठीक है ना, y नो 3 ले गया, 7, 4, 3, 4, x is equal to 4, 2, 2 आगया, so 2, 3, so 1, 2, 3, 4, इस सिमी करन दे, एक 4 साटिकोल हल आगया, इस तरह तुजी कुछ भी ले सक दियो, मैं इस तरह तनूज आरण देती है, कि तुसे इस तरह कोई भी value ले सक दियो, अपने हिसाब देनार, हुन देखो आगया, pi x जमा y is equal to 9, इते x 0 लेया, ते y 9 आगया, so 0, 9, फिर y 0 लेया, ते x आगया, 9 बटा पाई, 9 बटा पाई, यह आगया, फिर x 8 लेया, ए सौरी y नू 8 लेया, ठीक है, y नू 8 लेया, ते यह कि यहा, pi x is equal to 9 मेंस 8 ठीक, ते 1 बटा पाई, x 1 बटा पाई, एक बटा पाई, 8, यह एक और बटा पाई, फिर y नू minus 1 लेया, so pi x minus 1 is equal to 9, so यह हो गया, इते चला गया 10, ते x is equal to 10 बटा पाई, so 10 बटा पाई, कॉमा minus 1, यह यह दे 4 solution बना गया, फिर अगला आगया, x is equal to 4y, ते यह इस तरह लेया, x minus 4y is equal to 0, ठीक है, फिर देखो, x नू 0 लेया, x नू 0 लेया, यह भी 0 आगया, एग बच्चे याद रखनें, जिते एक constant term ना होए, constant term ना होए, एदा मनला कि, एक मुल जड़ा होएगा, 0, 0 जरूर होएगा, क्योंकि वो line जड़ी है, origin तो मूल बिंदो तो पास होएगी, एगल तो नोट से च भी समझाईए, कि अगर constant दी term नहीं हैगी, मह पास होएगा, मूल बिंदो तो ओके गुजरेगा, और इगल तो पास होएगा, so x is equal to 0, x is zero है तो फिर y भी अपने भी zero होएगा, क्यों? 0 बटा 4, 0, so 00, इक हो गया, फिर y नू लेया, आसी 1, x minus 4 into 1 is equal to 0, x is equal to 4, तो 4 होएगा, 4 आते 1, फिर y नू मैनस 1 लेया, minus 1, so minus 1, minus 4 प्लस 4 होगया, तो 4 होगया, तो 4 होगया, तो 4 होगया, so x is equal to minus 4, so minus 4, minus 1 होगया, फिर y नू दो लेया, so minus 4 into 2, minus 8, इते गया, plus 8 होगया, so x is equal to 8, therefore 8 into a charge solution, इस equation दे बन गया, तो तुसी कोई भी value पाके अपनी सूलत लेया, पर एक तरीका है वंदा है कि तुसी एक बार x लेलो, एक बार y नू 0 लेलो, तो सब्सक्राइब तो सुखा हो जानदे, तो अडलीस्ट दो solution तो अनू straight away दे मिल जानदेने, ग्राफ ड्राव करन लगे भी एही टेकनिक अपनानी चाहिए, एक बार x लेलो, एक बार y लेलो, एक बार x नू 0 लेलो, एक बार y नू 0 लेलो, तांकि कट तो कट line draw करने के समां, दो point चाहिए थे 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 ठेक है, चेक which of the following are solutions of the equation x-2y is equal to 4 and which are not, थले solution देते हो एने, एँ उन स्वाल ला उल्ट हैगा, पहले स्वाल ची है, सिगा पी या equation देती होई है, तो होदे हल बढ़ेने, हुन यान इन हल देते होई है, ते कें तो वदा solution है नितनी है, तो it means, what is the method of finding that whether a certain pair is a solution of the equation or not, we put the value of x and we put the value of y and see whether the results are matching or not, अवन देखिये, पहला एगा मुल 0, 2, so x देजेगा 0 पाया, minus 2, y देजेगा 2 पाया, एक ही बन गया, एक हागा 2, minus 4 is equal to 4, which is not true, so no, it, 0, 2 is not a solution, है solution नहीं हैगा, एदा हल नहीं हैगा, फिर आगा 2, 0, ते थे एक ही जेगा 2 पाया, minus 2, ते y देजेगा 0 पाया, is equal to 4, ते है कि 2, minus, 2 गुना 0, 0 होगया, तो आगा 2 बरबर 4, which is not true, है गल सहीं नहीं हैगी, so no, 2, 0 is not a solution of x minus 2, y is equal to 4, एदा solution नहीं हैगा, फि दे 4 पाया, x देजेगा, minus 2, y देजेगा, 0 पाया, is equal to 4, so 2, 0, 0, ते आगा 4 बरबर 4, 4 is equal to 4, which is true, so दे गल सहीं है, yes, 4, 0 is a solution of x minus 2, y is equal to 4, ते रग गे आगा, under root 2, comma 4 under root 2, x देजेगा, under root 2 पाया, minus 2 है गई है, ते y देजेगा, 4 under root 2 पाया, is equal to 4, so है गया, under root 2, minus, 4 दुना 8 under root 2 is equal to 4, so एभी बरबर नहीं है गई दुझेले, so no, under root 2, 4 under root 2 is not a solution of x minus 2, y is equal to 4, अगला आगया, 1, comma 1, तेजेगा, so x देजेगा 1 पाया, minus 2 है गई है, y देजेगा 1 पाया, is equal to 4, so we get 1 minus 2, which means minus 1 is equal to 4, which is not true, so we say no, this is also not a solution, no, 1, comma 1 is not a solution of x minus 2, y is equal to 4, अर्थात, एक एक जड़ा बिंदू है, इस समी करन दा हल नहीं है, और उन बच्चों, इस एक्सरसाइज दा आखरी स्वाल जड़ा है, वी कर लिए, बड़ा छोटा जा स्वाल है, सिंपल जा स्वाल है, की किन दा स्वाल देखिए, क्किन दा स्व x is equal to 2, y is equal to 1, is a solution of the equation, 2x plus 3y is equal to k, किन दे अगर x 2 होए, y इक होए, ते एक जड़ा x 2, y इक जड़ा इस समी करन दा हल होए, ते तुसी किया दा मुल पराफ्ट करो, हुँचे हल होए, अगर हल होए, ते दा मतलब आए ज़ा है, की आए समी करन ज़ा है, ऐस सही है, x दी एक पाहा होए, ठीक है, so putting value of x is equal to 2 and y is equal to 1, we have, in 2x plus 3y is equal to k, we have, 2 गुना, x दी ज़ा दो पाया, जमा, y दी ज़ा एक पाया, is equal to k, so 2 दो दो नी 4, 3 एकम 3, is equal to k, so 4 जमा 3, 7, k is equal to 7, so if k is equal to 7, then this equation will satisfy this solution, this solution will satisfy this equation, ठीक है, so इस तरह करके, जदो, जदो, एरभ मले, तसी एकल ख्या रखना है, जदो एकन देने की, this point, these values, they satisfy this equation, ठीक है, और this ordered pair is a solution of this equation, एक करमित जड़ा है, इस रेखी समी करन दा हल है, ये दा मतला है, एक्स दी जगा, ओ मुल पादो जो दिता होया है, ये दा मतला है, की x दी जगा, ओ मुल पादो जो दिता होया है, y दी जगा, ओ एक कदम सही बैठना चाहिदा है, ति ओदे बिच जड़ी चीज नहीं दिती होई, फिर ओदा, ये हो सकदा है, के हो सकदा है, एल हो सकदा है, ओदी वेल्यू फिर इस तरह निकाल दी जंदी है, तो प्यारे बच्चों, इस वीडियो देनाल, एक्सरसाइज टोड़ी 4.2 सम पुरा का